आज इस वीडियो में मैं आपको हरी मिर्च के पौधे को लगाने से संबंधित सारी जानकारी बताने वाली हूँ, चाहे वो फूल ना आना, फूलों का झड़ जाना, मिर्च का डेवलप ना होना या फिर उसमें कोई इंसेक्ट की प्रॉब्लम आ जाना। तो अगर आप अपने घर में मिर्च का प्लांट लगाना चाहते हैं या फिर लगा रहे हैं पर वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पा रहा है, तो आज की वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए ही है। आज के बाद फिर मिर्च के पौधे से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम नहीं रह जाएगी और आप आसानी से अपने घर में मिर्च का पौधा लगा पाएंगे। तो मैं पहले आपको इसका अपडेट भी दिखाऊंगी, उसके बाद फिर मैंने किस तरीके से सारा प्रोसेस किया था जो मुझे इतना अच्छा रिजल्ट मिला है वो भी बताऊंगी, और अब प्रेजेंट टाइम पे मैं क्या फर्टिलाइज़र देने जा रही हूँ उसे भी डिटेल में बताऊंगी। तो वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन ये काफ़ी आपको जानकारी देगी। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और नॉलेजफुल होने वाली है, तो थोड़ा पेशेंस के साथ देखिएगा। अभी फ़िलहाल मैं आपको अपडेट दिखा रही हूँ कि इस समय देखिए मेरे हरी मिर्च के प्लांट में बहुत सारी मिर्च ग्रो कर रही हैं। कुछ हरी मिर्च हैं, कुछ लाल भी हो गई हैं और ग्रोथ आप देख सकते हैं बहुत छोटा ही प्लांट है, बहुत बड़ा नहीं है, पर मिर्च आपको कहीं से कम नहीं दिख रही होंगी। अनकाउंटेबल मिर्च लगी हुई है मेरे Plants पे। और इस समय कितनी भयंकर गर्मी है, आप सभी लोग उससे वाकिफ़ हैं। उसके बाद भी पौधे में देखिए कहीं भी आपको पत्ते सूखे हुए, मुरझाए हुए नहीं दिख रहे होंगे। प्लांट में कहीं आपको कोई इंसेक्ट नहीं दिखेगा, प्लांट हरा भरा है और मिर्च भी भरपूर मात्रा में इसमें है। तो इसके लिए सबसे पहले और सबसे ज़रूरी जो काम करना है वो ये है कि मिर्च के पौधे को फुल सनलाइट पे रखना है। तो अगर आपके घर में कोई ऐसी जगह है जहां सुबह से लेके और जितनी भी देर तक धूप रहती है, सारी धूप मिल रही है, तो आप उसे ऐसी ही जगह पे रखें ताकि उसे पूरे दिन की धूप मिले, तो फिर इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। दूसरे नंबर पे जब आप मिर्च का पौधा लगाएंगे तो उसकी मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए ताकि पानी जो हम दें मिट्टी सोखे और जो एक्स्ट्रा है वो ड्रेनेज होल से बाहर निकाल दे। ज़्यादा पानी होल्ड रहेगा तो मिर्च में जो फूल होते हैं, कलियां होती हैं, वो गिरना शुरू कर देंगी, तो ऐसे में फिर प्लांट में हरी मिर्च नहीं लग पाएंगी। अब फर्टिलाइज़र की बात कर लेते हैं। तो महीने में एक बार हम अपने पौधे को गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट जो भी आपके पास है आप दें। आप चाहें तो इसका लिक्विड भी बना सकते हैं और आप चाहें तो ऐसे मिट्टी में भी डाल सकते हैं। तो लगभग मैंने तीन मुट्ठी यहाँ पे गोबर की खाद ली थी और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे लगभग एक चम्मच ही नीम की खली का इस्तेमाल किया था। तो नीम की खली बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, इस समय पौधे को दीजिए ताकि पौधा फंगस से, इंसेक्ट से दूर रहे। देखिए मिट्टी में जो जड़ों में कीड़े होते हैं, नीम की खली उनसे पौधे को प्रोटेक्ट करेगी। उसके बाद जो ऊपर पत्तों के ऊपर जो कीड़े वगैरह लगते हैं उसके लिए मैं आपको अलग से अभी एक इंसेक्टिसाइड बताऊंगी।
तो नीम की खली हमें मिट्टी में हमारे पौधे की जड़ों को प्रोटेक्ट करेगी। उसके बाद फिर आप देख सकते हैं ये है प्याज के छिलके। तो मैंने यहाँ पे लगभग दो प्याज के छिलके लिए थे और उनको छोटे छोटे टुकड़ों में कर दिया था और उसके बाद फिर आप इसे मिट्टी में ही चारों तरफ दबा देंगे। मैं आपको ये पुराना वीडियो दिखा रही हूँ, इसका अपडेट मैंने अभी आपको पहले दिखाया ही है। तो ये तीन खाद मैंने अपने पौधे को दी थी, उसके बाद फिर मैंने एक खाद और दी थी, अभी आगे बताऊंगी मैं आपको। पर ये तीन मैंने मिट्टी में डाली थी और मिट्टी में डाल के फिर इन्हें वापस से अच्छे से कवर कर दिया था। देखिए जो प्याज के छिलके होते हैं वो सिर्फ ऊपरी लेयर वाले छिलके चाहिए हमें, जो हाथों से ही छूट जाते हैं। जो अंदर के छिलके होते हैं जिसको हम चाकू की मदद से हटाते हैं, उस छिलकों का इस्तेमाल नहीं करना है। आप चाहें तो प्याज के छिलकों को दो दिन तक पानी में भिगा के और उसका जो लिक्विड बचता है उसमें दुगना पानी ऐड करें और उसे भी मिट्टी में डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा वर्क करता है। और आप चाहें तो इस तरीके से मिट्टी में आप प्याज के छिलके भी दबा सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है, जो आपको आसान लगता है आप दोनों में से वो काम करिए। तो अब मैंने इन सभी खाद को वापस से मिट्टी से कवर कर दिया है। कवर करने के बाद अब हम पौधे को अच्छे से पानी देंगे, लेकिन पानी देते समय याद रखना है इतना पानी नहीं देना है कि ड्रेनेज होल से पानी बाहर निकले, नहीं तो जो खाद हमने दी है वो भी धीरे धीरे निकल जाएगी। तो एक लिमिट भर पानी दीजिए, पहले दिन इसका ध्यान रखना, उसके बाद फिर आप अच्छे से पानी दीजिए पौधे को, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप क्या करें ना, दो महीने में एक बार, खासकर जब आपके प्लांट में कोई ग्रोथ नहीं हो रही है और अब आप ग्रोथ के लिए फर्टिलाइज़र दे रहे हैं, तो उस समय आप ना आयरन डस्ट ज़रूर दीजिए पौधे को। तो क्या करना है, आधा चम्मच आयरन डस्ट लेना है, आधे लीटर पानी में घोल के और मिट्टी में डाल देना है। अगर आपका पौधा छोटा है और बड़ा है तो आप एक चम्मच लीजिएगा, वो पौधे की ग्रोथ पे डिपेंड करता है। उसके बाद ये देखिए, ये अपडेट देखिए आप, उस फर्टिलाइज़र को देने के बाद पौधे में कितनी सारी हरी मिर्च आई हुई है। आज मई का लास्ट डे है और जून स्टार्ट होने वाला है। गर्मी तो आप समझ ही सकते हैं किस हिसाब से पड़ रही है, लेकिन पौधा आप देखिए बिल्कुल हरा भरा है, कहीं से भी कोई प्रॉब्लम आपको पौधे में नहीं दिख रही होगी, कीड़े भी पौधे में कहीं भी नहीं है। तो इसके लिए क्या करते हैं, देखिए जो पानी होता है ना इस गर्मी के मौसम में, उसका भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो नॉर्मल डेज़ पे तो खैर आप कभी भी पानी दे दीजिए, कभी-कभी क्या होता है आप एक दिन में पानी देते हैं, दो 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 दिन आपको पानी नहीं देना चाहिए क्योंकि मिट्टी में नमी बनी रहती है। लेकिन ये जो मौसम है इसमें बहुत गर्मी है, तो मैं क्या करती हूँ, दूसरे से तीसरे दिन अपने पौधों को शाम को अच्छे से नहला देती हूँ ताकि वो साफ़ सुथरे हो जाएं। प्लस शाम को मैं पानी देती हूँ। तो शाम का मतलब शाम है, रात नहीं। रात को पानी देंगे या रात को पौधों को नहलाएंगे तो ऐसे में इंसेक्ट बहुत तेज़ी से पौधों में लगते हैं या फिर जो जड़ें होती हैं वो भी गलना शुरू कर देती हैं। तो आप शाम के टाइम पानी दीजिए ताकि अंधेरा होते होते पानी अच्छे से सूख जाए, सिर्फ मिट्टी में पानी रह जाए। और सुबह उठ के देखिए, अगर आपको महसूस होता है कि मिट्टी में आपको पानी की ज़रूरत लग रही है तो आप पानी दें, अदरवाइज़ पानी फिर ना दें, फिर आप सीधे रात शाम को ही पानी दें। मैं क्या करती हूँ, मैं दिन भर में एक ही बार पानी देती हूँ, जबकि मेरे पौधे छत पे हैं, पर मैं शाम को जब पानी देती हूँ तो मैं प्रॉपर अच्छे से पानी देती हूँ ताकि पूरा दिन फिर मुझे वापस से पौधों को पानी देने की ज़रूरत ना पड़े। और दूसरी बात क्या करती हूँ ना मैं मैं टंकी का पानी नहीं देती। मैं जब मोटर चलाते हैं तो उसका पानी देती हूँ, तो क्योंकि मोटर का पानी जो होता है वो ठंडा रहता है और टंकी का पानी इतना गर्म है तो दिन भर बेचारे पौधे तेज़ धूप बर्दाश्त करते हैं, फिर हम उस पर उन्हें टंकी का गर्म गर्म पानी दें तो ये भी उनके हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। तो इसलिए आप उनको मोटर जब चलता है ना तो वो डायरेक्ट वाला पानी दीजिए ताकि पौधों को भी थोड़ी सी राहत मिल सके। हाँ, ये केमिकल खाद वाले एक बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि देखिए वैसे तो हम मार्केट से जो खा रहे हैं वो सब केमिकल से ही भरा पड़ा है, लेकिन अगर हम घर में ग्रो कर रहे हैं तो यहाँ पे केमिकल फर्टिलाइज़र मत दीजिए अपने प्लांट को। यहाँ कोशिश करिए कि आप ऑर्गेनिक दे सके। देखिए फ्लावर प्लांट हैं, इंडोर Plants हैं, उनमें आप केमिकल फर्टिलाइज़र दे सकते हैं क्योंकि वो आप खा नहीं रहे हैं, पर जो फ्रूट्स या हैं, वेजिटेबल हैं, इस तरीके के जो Plants होते हैं इसमें ना दें, क्योंकि इसको आपको खाना है और इसको आप अपना पर्सनल यूज़ के लिए ही ग्रो कर रहे हैं, तो इसलिए केमिकल यहाँ पे अवॉइड करिए। देखिए अभी प्लांट की मिट्टी एकदम ऊपर से सूखी हुई दिख रही थी ना, लेकिन गुड़ाई करने के बाद आप देखिए मिट्टी में नीचे हल्की सी नमी है, तो ये बिल्कुल सही समय होता है पौधे को पानी देने का। मिट्टी सूखी नहीं और आप पानी दिए जा रहे हैं, पानी दिए जा रहे हैं, तो क्या होता है ऊपर काई जम जाएगी, नीचे जड़ें गलना और सड़ना शुरू कर देंगी और प्लांट धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। तो पानी का कम देना और पानी का ज़्यादा देना, ये दोनों ही प्लांट के लिए ख़तरनाक होता है। तो आपको देखना होगा, समझना होगा इस चीज़ को कि कब आपके पौधे को पानी की ज़रूरत है और आप उस समय उसे पानी दीजिए। तो देखिए ऊपर से एकदम सफ़ेद सफ़ेद सी मिट्टी हो रही थी और गुड़ाई करने के बाद आप देखिए मिट्टी अभी भी कितनी हल्की सी नमी मतलब मिट्टी में है। और आप मिट्टी का वो भुरभुरापन देखिए कितनी भुरभुरी है मिट्टी। ऐसी मिट्टी में जड़ें बहुत तेज़ी से विकसित करती हैं और जितना नीचे से जड़ अच्छे से स्ट्रांग बना रहेगा उतना ही हमारा प्लांट भी ऊपर से हरा भरा बना रहेगा। तो इसीलिए जड़ों का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, तो ही आपका प्लांट ऊपर से हेल्दी बन पाएगा और दिख भी पाएगा। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, मैंने गुड़ाई कर ली है। गुड़ाई करने के बाद सारी मिट्टी को मैं फिर से स्टेम के पास ले आई हूँ और अब मैं वापस से इसमें कुछ खाद देने जा रही हूँ। तो इस खाद में आ, मैं जो यूज़ करने जा रही हूँ वापस से वो प्याज के ही छिलके हैं, क्योंकि मैंने पहले भी प्याज के छिलके दिए थे और मैं अभी फिर इसे प्याज के ही छिलके देने जा रही हूँ। अगर आप लोग प्याज यूज़ नहीं करते हैं तो आप यहाँ पे केले के छिलके भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी सूखे होने चाहिए। सूखे छिलके होते हैं वो फंगस नहीं लगाते हैं प्लांट में, वो इंसेक्ट को नहीं परे मतलब Plants में बुलाते हैं। और अगर आप गीले छिलके डाल देंगे ना तो वो चींटियाँ भी आएंगी, फंगस भी लग सकता है, पौधे ख़राब हो जाएंगे। तो इसलिए सूखे छिलके डालेंगे तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो मैंने यहाँ पे लगभग दो प्याज के जो छिलके होते हैं, बड़े-बड़े प्याज के छिलके थे, तो उन्हीं की ऊपरी लेयर निकाली है और उसी को मैं मिट्टी में डाल रही हूँ। तो देखिए चारों तरफ इस तरीके से मैंने बिछा दिया है।
छिलकों को। और अब उसके बाद इन छिलकों को हम वापस जो मिट्टी हमने स्टेम के नज़दीक की है ना, उसी मिट्टी से कवर कर देंगे। ये प्याज के छिलके कितने दिन पे देने हैं तो वो भी मैं बता देती हूँ आपको। तो प्याज के छिलके भी मैं महीने में एक ही बार देती हूँ। और बोन मील का भी इस्तेमाल करना चाहिए, पर बोन मील दो महीने में एक ही बार देना चाहिए, क्योंकि bone meal slow release fertiliser होता है और हर महीने अगर आप उसको देंगे तो ये बहुत मतलब नुकसान भी कर सकता है प्लांट को प्लांट को बर्न कर सकता है। तो इसीलिए बोन मिल का यूज़ करिए, पर दो महीने में एक ही बार उसको पौधे को दीजिए और एक चम्मच काफ़ी है। जैसे अगर आपका प्लांट मेरे प्लांट के साइज़ का है तो एक चम्मच दीजिए दो महीने में एक बार, और अगर इससे बड़ा है तो आप डेढ़ चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इतना फिर बहुत होगा और उसके बाद जब दो महीने बीत जाएंगे तो फिर आप वापस से उसे रिपीट करिएगा। एप्सम सॉल्ट का यूज़ भी प्लांट के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। तो दो महीने में एक बार आप क्या करिए कि एक चम्मच एप्सम सॉल्ट एक लीटर पानी में घोलिए और इसको भी आप पौधे में डाल दीजिए। एप्सम सॉल्ट को भी आपको हर महीने में इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। इसका जो काम होता है वो ये होता है कि ये पत्तों को हरा बनाता है और जो हरी मिर्च होती है उसको उसकी ग्रोथ फास्ट करता है। और सबसे ज़्यादा जो अच्छी बात होती है वो ये होती है कि ये प्लांट को खाना बनाने में बहुत मदद करता है, जिससे प्लांट हमारा काफ़ी हेल्दी होता है, क्योंकि जितना फूड वो बनाएगा उतना ही ज़्यादा वो हेल्दी बनेगा। तो इसलिए इसको भी आप समय समय पे देते रहें। अब बात कर लेते हैं एक बहुत बड़ी समस्या की जो हरी मिर्च के प्लांट में बहुत आती है और इसी वजह से लोग हरी मिर्च का प्लांट ग्रो नहीं कर पाते हैं घर पे, तो वो होता है इंसेक्ट का प्रॉब्लम। तो इसमें क्या होता है ना कि इसमें मरोड़िया रोग बहुत होता है, जिसमें पत्ते पीछे की तरफ मुड़ जाते हैं और जो हम इसमें जो फूल वगैरह खिलते हैं वो झड़ना शुरू कर देते हैं, मिर्च में कन्वर्ट नहीं हो पाते हैं। तो उसके लिए देखिए ये नीम ऑयल है और ये क्या होता है ना कि मतलब मैं किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रही हूँ यहाँ पे, मैं पर्सनल इसे यूज़ करती हूँ, ये कोई ऐसा पेड प्रमोशन नहीं है, पर मैं इसे खुद से पर्सनल यूज़ करती हूँ और इसका रिजल्ट भी मुझे बहुत अच्छा मिलता है। तो इस वजह से मैं ये वाला नीम ऑयल ले रही हूँ। आप कोई भी नीम ऑयल ले सकते हैं। इसको मैंने अमेज़ोन से मंगाया था। और इसको क्या करना होता है, एक लीटर पानी में पाँच एम एल आप घोल दीजिए और इसका स्प्रे कर दीजिए। तो ये स्प्रे हफ्ते में एक बार मैं करती हूँ, क्योंकि मेरे Plants में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है टचवुड। पर अगर आपके प्लांट में प्रॉब्लम है तो आप दो दिन में एक बार स्प्रे करिए, शाम को स्प्रे करें। शाम मतलब वही रात होने से पहले पहले, ताकि रात होने तक क्या हो, पत्ते के ऊपर जो हमने स्प्रे किया है वो सूख जाए प्रॉपर। तो आप हफ्ते में एक बार स्प्रे करें अगर आपको प्रोटेक्शन के लिए करना है, और अगर प्लांट में इंसेक्ट हैं तो आप दो दिन में एक बार स्प्रे करें, फिर दो दिन छोड़ के फिर तीसरे दिन स्प्रे करें। उसके बाद क्या होगा ना कि धीरे धीरे इसमें इंसेक्ट हटना शुरू हो जाएंगे और उसके बाद फिर हफ्ते में एक बार तो प्रोटेक्शन के लिए आपको स्प्रे करना ही करना है, चाहे इंसेक्ट हो और चाहे ना हो। तब आप देखिए इस प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी होती है, क्योंकि सिर्फ एक आ, कीड़े ही हैं जो इस पौधे की ग्रोथ को रोकते हैं, अदरवाइज इसमें और कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती है।
क्योंकि कीड़े होते हैं तो वो फूलों को खिलने नहीं देते हैं, उसमें ग्रोथ नहीं होने देते हैं, पत्ते ही नहीं अच्छे से डेवलप होंगे तो प्लांट कहाँ से ग्रो कर पाएगा। तो अगर आप इस ऑयल का स्प्रे रेगुलर करते रहेंगे ना तो आपके पौधे पे कभी भी इंसेक्ट नहीं आएंगे। तो मुझे लगता है हरी मिर्च से संबंधित सारी जानकारी मैंने बता दी है। इसके बाद भी अगर कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट करिएगा। जो जो फर्टिलाइज़र मैंने बताए हैं उन सबको कब देना है, कितना देना है, ये सब भी मैंने डिटेल में बताया है आपको। प्लीज़ उसे फॉलो करिए। उसके बाद अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है तो फिर आप मुझे बताइएगा। वैसे मुझे लगता नहीं है कि आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली है। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।